Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात होगा SSC CGL and CHSL 2021 के एग्जाम के लिए रीजनिंग क्या 120 डेज के स्ट्रेटजी के बारे में। ठीक है, कल आपने देखा कि SSC के ऑफिशियल वेबसाइट पे कैलेंडर आ गया है 2021 के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग कि कब आपका CGL and CHSL 2021 का एग्ज़ाम होगा। तो अप्रैल से जो है एग्ज़ाम स्टार्ट होने जा रहा है, वो भी ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल से, और जो है जून तक आपका एग्ज़ाम होगा। अप्रैल में सीजीएल का एग्ज़ाम है, मई में सीएचएसएल का एग्ज़ाम है, जून में एमटीएस का एग्ज़ाम है। ओके, तो अगर कोई ऐसा स्टूडेंट्स है जो कि ये तीनों एग्ज़ाम को टारगेट कर रहा है तो उसके लिए ये कंप्लीट स्ट्रेटजी रहने वाला है रीजनिंग के रिगार्डिंग। खास करके सीजीएल एंड सीएचएसएल वाले स्टूडेंट्स के लिए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है कि रीजनिंग का किस तरीके से तैयारी करना है आने वाले 120 डेज़ में और कैसे जो है 50 आउट ऑफ 50 मार्क्स लाया जाए। अभी जो है गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आपके सामने, क्योंकि समय आपके पास बहुत ज़्यादा है, 120 डेज़ है और 120 डेज़ के कठिन परिश्रम के बाद जो है आप आराम से 15 मिनट्स के अंदर में पेपर को सॉल्व करके 100% एक्यूरेसी के साथ 50 आउट ऑफ 50 ला सकते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर दिसंबर में आपके पास सिर्फ और सिर्फ 10 डेज़ बचे हैं, क्योंकि इसमें आपका आज आपका 18 हो गया, ट्वेंटी फिफ्थ को क्रिसमस डे है, उस दिन आप डिस्टर्ब हो सकते हैं। फर्स्ट जनवरी है, मतलब कहने का ये है कि 10 दिन आपके पास दिसंबर में है। जनवरी में 31 डेज़, फरवरी में 28 डेज़, मार्च में 31 डेज़ एंड अप्रैल में आपके पास 20 डेज़ है, यानी कि कुल मिलाकर 120 डेज़ है। और इसमें आपको 50 आउट ऑफ 50 मार्क्स के लिए जो है तैयारी करना है और टारगेट रखना है 15 मिनट्स के अंदर में आपका पेपर सॉल्व हो जाए। तो कैसे करेंगे वही इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से जो है आप अपने एक्यूरेसी को इंक्रीज कर सकते हैं, प्रैक्टिस कहाँ से आप करें, ये सब चीज़ इस वीडियो में डिस्कस होगा। अब देखिए रीजनिंग का सिलेबस क्या है। तो अगर जब से SSC स्टार्ट हुआ है और अभी तक अगर अब तक की बात करें तो कुछ कुछ क्वेश्चंस जो है वो चेंज हुआ है, बाकी पैटर्न तो बिल्कुल सेम ही रहा है। ठीक है, तो ये देखिए ये आपका डाइस से रिलेटेड एक क्वेश्चन आता है एग्जाम में और ये एकदम इजी टॉपिक है, तो वन क्वेश्चन आपका डाइस से रहेगा। उसके बाद ये देखिए इस टाइप का क्वेश्चन आता है एग्जाम में जहां पर आपको फिल करना पड़ता है। ठीक है, एक आपको पेयर लगाना होता है कि किस तरीके से इसको पेयर लगेगा, तो एक क्वेश्चन यहाँ से ये इस टाइप का रहता है आपका। उसके बाद जो है अल्फ़ाबेटिकल आपका क्वेश्चन रहता है, नंबर सीरीज से क्वेश्चन रहता है, तो एक क्वेश्चन यहाँ से ये हो गए, एक क्वेश्चन यहाँ से ये हो गया।
उसके बाद इस टाइप का क्वेश्चन जहाँ पर आपको जो है अल्फ़ाबेटिकल यहाँ पर आपको अरेंज करना होता है कि पहले कौन आएगा बाद में कौन आएगा, ये सब टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में आता है। काउंटिंग फिगर से क्वेश्चन आता है, ओके। उसके बाद ऑड वन आउट से दो क्वेश्चन आते हैं। एक क्वेश्चन हो गया आपका मिरर इमेज से क्वेश्चन, तो मिरर इमेज वाटर इमेज से एक क्वेश्चन आता है। ऑड वन आउट से यहाँ पर एक क्वेश्चन आ गया आपका। साइलो से आपका क्वेश्चन आता है, ठीक है, एक क्वेश्चन साइलो से आपका रहेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको वेन डायग्राम से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। एक इस टाइप का क्वेश्चन आता है जहाँ पर आपको साइन चेंज करना होता है कि कौन साइन को चेंज करेंगे जो इक्वेशन आपका करेक्ट आ जाएगा, तो एक इस टाइप का क्वेश्चन रहता है आपका। एक आपका कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन रहता है कि कोई नव अल्फ़ाबेट दे देगा, इसका कोड देगा आपको, आपको फाइंड आउट करना होता है कि फिर कैसे क्या होगा। ब्लड रिलेशन से एक क्वेश्चन आता है, तो एग्जाम में कभी इस टाइप से आपको क्वेश्चन आ जाएगा, कभी आपको फिगर के हिसाब से क्वेश्चन पूछा जाता है। फिगर को कंप्लीट करने वाला एक क्वेश्चन आता है कि अब क्या नेक्स्ट फिगर आएगा, ठीक है। एम्बेडेड फिगर से क्वेश्चन आता है कि ये जो फिगर आपको दे देगा और बोलेगा कि एग्जाम में ऑप्शन दे देगा और बोलेगा कि ये फिगर आपको कौन से ऑप्शन में दिखेगा, ठीक है। पेपर फोल्डिंग से क्वेश्चन आता है, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए नंबर बेस्ड क्वेश्चन आता है और एक क्वेश्चन आपका इस टाइप का भी क्वेश्चन आता है नाइन एटीन ट्वेल्व। तो मोटा मोटी देखा जाए तो पूरा यही इसी टाइप से आपके एग्जाम में पूरा क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो कैसे क्या करेंगे वही देखेंगे। अब इसमें से देखिए दो तीन टॉपिक्स होंगे जो कि थोड़ा सा टफ होता है, जिसमें आपका टाइम लगता है। बाकी 25 क्वेश्चंस में से जो है आपके 15 टू 18 क्वेश्चंस तो ऐसे होते हैं जो कि आप बहुत ही तेज़ी में बना सकते हैं, वो भी 5 से 7 मिनट के अंदर में बना सकते हैं। बाकी जो रिमेनिंग क्वेश्चन होते हैं उसमें टाइम लगता है। जैसे कि आपका काउंटिंग फिगर एक ऐसा टॉपिक है जिस पे आपको बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, काउंटिंग फिगर वाले टॉपिक पे, ठीक है, इसमें टाइम लगता है। उसके बाद आपका ये जो क्वेश्चन, ये जो आप देख रहे हैं, ये वाले टाइप में क्वेश्चन में जो है आपका थोड़ा सा टाइम लगता है, ठीक है। उसके बाद फिगर बेस्ड भी एक क्वेश्चन आता है, जैसे बॉक्स में आपको दे देगा और इसमें जो है कुछ नंबर रहेंगे, इस टाइप के क्वेश्चन में भी थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। ये जो फिगर क्वेश्चन देख रहे हैं इसमें भी थोड़ा सा टाइम लगेगा, एम्बेडेड में थोड़ा लग सकता है, ठीक है, एनालॉगी में थोड़ा टाइम लगेगा। यानी कि पाँच से छः टॉपिक आपके पास ऐसे हैं जहां पर टाइम लगेगा, जहां पर आपको थर्टी सेकेंड से लेकर एक मिनट के अंदर तक भी आप, आपको टाइम लग सकता है। बाकी जो रिमेनिंग क्वेश्चन है वो आपका कुछ कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं पाँच से सात क्वेश्चन, ठीक है, जिसमें आपको मुश्किल से दस से बीस सेकंड के अंदर में आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। वेन डायग्राम उसी में से एक टॉपिक है। तो आपको प्रैक्टिस करना है केवल इसी टाइप के क्वेश्चंस का, ठीक है। और यही सब टाइप के टोटल कितने क्वेश्चन होते हैं, 25 क्वेश्चंस होता है, ये आप ध्यान में रखिए।
25 क्वेश्चंस पूछा जाता है। ये जो कोडिंग वाला क्वेश्चन होता है, कोडिंग डिकोडिंग, ये भी, इसमें भी थोड़ा कभी-कभी टाइम लगा देता है, ठीक है। ब्लड रिलेशन भी 30 सेकेंड से 45 सेकेंड्स के अंदर में आप, आपको टाइम लग ही जाता है। तो कुल मिलाकर जो है आपके सामने सिंपल क्वेश्चन भी आते हैं जिसमें आपको कुछ टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा, 10 से 20 सेकंड में आप बना सकते हैं। कुछ आपके मॉडरेट क्वेश्चंस भी होते हैं और कुछ थोड़ा सा एडवांस क्वेश्चन भी होते हैं। तो एडवांस वाले आपके 4 से 5 ही क्वेश्चंस होंगे, मॉडरेट वाले भी आपके 10 क्वेश्चंस के आसपास होते हैं और 10 क्वेश्चन आपका सिंपल होता है। तो यही कुल मिलाकर 10 क्वेश्चन सिंपल, 10 क्वेश्चन मॉडरेट और 5 क्वेश्चन एडवांस, टोटल कितने क्वेश्चंस हो गए, 25 क्वेश्चंस हो गया। तो रीजनिंग ऐसा है कि प्रैक्टिस कीजिएगा तो आराम से जो है आप 15 मिनट्स के अंदर में सॉल्व कर सकते हैं पूरे पेपर को, और इसके लिए बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है, ठीक है। अब प्रैक्टिस में आपको क्या-क्या करना है अब थोड़ा उस पर चर्चा करते हैं। क्वेश्चंस तो आपको बता दिए कि यही टाइप का क्वेश्चंस एग्जाम में आता है। प्रैक्टिस के लिए देखिए, रीजनिंग के लिए आपको बेस्ट रहेगा कि यहाँ पर आप एक ये लाइन पढ़िए, प्रैक्टिस मेक्स स्कोर परफेक्ट, ठीक है। प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, लेकिन प्रैक्टिस मेक्स स्कोर परफेक्ट, और आपका स्कोर कितना लाना है, 50 आउट ऑफ 50, क्योंकि कंपटीशन ऊपर है। और हाँ, एक चीज़ और कि अगर पेपर अगर एग्जाम में टफ आया तो ज़रूरी नहीं है कि ये 50 आउट ऑफ 50 ही आप लाएंगे तो आपका सिलेक्शन होगा। अगर पेपर टफ है तो 40 से 40, 45 स्कोर पे अगर आप करते हैं तो ये भी अच्छा स्कोर माना जाएगा। ये टोटली डिपेंड करेगा कि किस टाइप से एग्जाम में पेपर आता है, ठीक है। अब प्रैक्टिस के लिए देखिए, सीजीएल 2018 के कितने सेट्स हो गए, सीजीएल 2018 के टोटल 20 सेट्स आपको सॉल्व करने हैं। सी, सीजीएल 2019 के भी 20 सेट्स, सीजीएल 2020 के 20 सेट्स, यानी कि यही आपका हो गया टोटल कितना सेट्स, 60 सेट्स तो यहीं पर हो गए जहां पर आपको इन सभी का प्रैक्टिस करना है। CHSL 2018, 19, 20, इसके भी टोटल कितने सेट्स हो गए, 60 सेट्स हो गए आपके प्रैक्टिस के लिए। और एमटीएस के भी कितने सेट्स हो गए, 60 सेट्स हो गए। यानी कि आपके पास प्रैक्टिस करने के लिए टोटल 180 सेट्स हैं, 180 सेट्स। और 180 सेट्स को बनाने का मतलब है कि टोटल 4500 क्वेश्चंस आप सॉल्व किए हैं प्रीवियस ईयर का, ठीक है। इतना प्रैक्टिस अगर आप कर लेते हैं 4500 क्वेश्चंस, तो निश्चित है कि जितना भी टाइप का आप यहाँ पर क्वेश्चन देखे हैं पहले वाले स्लाइड में, ये सब का आप बेहतरीन तरीके से प्रैक्टिस कर लेंगे। यानी कि 180 क्वेश्चंस यहाँ पर आप इसका बना सकते हैं। 180 क्वेश्चंस अगर आप डाइस का बना रहे हैं प्रीवियस ईयर का, तो डाइस का हर एक टाइप का प्रैक्टिस हो जाएगा। 180 क्वेश्चंस जो है अगर आप काउंटिंग फिगर का बना रहे हैं प्रीवियस ईयर का, तो निश्चित है कि काउंटिंग फिगर का भी सारा टाइप का क्वेश्चंस आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर का।
ठीक है, बाकी अगर आपको कुछ नहीं आता है, जीरो लेवल का आपका नॉलेज है इस वक्त रीजनिंग में, यानी कि आप फ्रेशर हैं, तो आप अपने पास आर एस अग्रवाल का जो है verbal and non verbal reasoning का एक किताब आप रखें। ठीक है, यहाँ से आप बेसिक नॉलेज ले सकते हैं। पिनाकल की बुक है जहाँ पर टीसीएस में जितना भी क्वेश्चंस पूछा गया है वो सारा का यहाँ पर आपको मिल जाएगा क्वेश्चन। बाकी किरण पब्लिकेशन का जो है रीजनिंग का प्रीवियस ईयर भी आपके पास हो तो बहुत अच्छी बात है। मोटा मोटी रीजनिंग के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, प्रीवियस ईयर का ही प्रैक्टिस करना है। और ये आपका काम है कि आप प्रीवियस ईयर के पेपर को कहाँ से अरेंज करते हैं। ठीक है, अगर आपको प्रीवियस ईयर चाहिए तो आप अगर गूगल पे भी जाएंगे, गूगल पे आपको जैसे मान के चलिए सीजीएल 2020 का आपको ऑल क्वेश्चन पेपर चाहिए तो आपको लिखना है SSC CGL 2020 all questions paper. ठीक है, आपके पास बहुत सारा वेबसाइट खुलेगा, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा डाउनलोड का, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, ये सब चीज़ आप क्या करेंगे, पूरा प्रैक्टिस करेंगे प्रीवियस ईयर का, क्योंकि आपके पास टोटल कितना दिन है, 120 डेज है। ठीक है, अब देखिए टाइम टेबल क्या होना चाहिए आपके रूटीन में, वन एंड हाफ आवर जो है ये आपके, आपके लिए होना चाहिए रीजनिंग के लिए। ठीक है, टाइम टेबल में वन एंड हाफ आवर आपको रीजनिंग में देना है, यानी कि 90 मिनट्स आपको हर एक दिन का जो है आने वाले 120 डेज में रीजनिंग पे देना है 90 मिनट्स, जहां पर आप दो सेट बनाएंगे 50 मिनट्स में। ठीक है, आपके पास स्टॉप वॉच होना चाहिए। ठीक है, स्टॉप वॉच लगा के आप जो है, जैसे आपको एग्ज़ाम में तो 15 मिनट्स के अंदर में सॉल्व करने हैं, लेकिन आप क्योंकि घर पे प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप एक काम करेंगे, स्टॉप वॉच में लगाएंगे आप 25 मिनट्स। अब 25 मिनट्स अगर आप लगाएंगे तो उसके बाद आपका, और आपको सॉल्व करना है दो सेट को, तो 25 इंटू टू करेंगे, यानी कि 50 मिनट्स हो गए आपको सेट बनाने में। उसके बाद 40 मिनट्स आपके होंगे एनालिसिस पे, अच्छे से आपको एनालिसिस करना है। ठीक है, जैसे मान के चलिए कि यहाँ पर आपने एक क्वेश्चन बनाया, ठीक है, आपने एक क्वेश्चन बनाया, मान के चलिए कि ये वाले, अब ये वाला आपका गलत हो गया यहाँ पर, तो गलत हो गया तो आप तुरंत आंसर देखेंगे कि भाई गलत हुआ तो हुआ कैसे। अब उस पर एनालिसिस करेंगे, क्या प्रोसेस, क्या लॉजिक लगाया है बुक में, किस तरीके से एग्जामिनर ने इसमें लॉजिक लगाया है, उस लॉजिक को आप समझेंगे। इसी तरीके से एनालिसिस करना है। साइलो का कोई क्वेश्चन है, मान के चलिए कि आपका ऑप्शन ए आया और आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तो आप देखेंगे कि कैसे ऑप्शन नंबर बी आया, क्या इसमें प्रॉब्लम है। तो इसीलिए एनालिसिस पे बहुत अच्छा खासा आप टाइम इन्वेस्ट करेंगे। ठीक है, जैसे यहाँ पर आपका दो सेट आपको 50 मिनट्स में बनाना है, यानी कि हर एक सेट 25 मिनट्स में बनाना है। मान के चलिए कि 20 मिनट में अगर आपने बना लिया तो फिर अच्छा है, आप फिर एनालिसिस में टाइम लगाते रहेंगे। उसके बाद एक सेपरेट नोट आप रखेंगे, नोटबुक। उस नोटबुक में कोई सा भी ऐसा ऐसा क्वेश्चंस एनालॉगी का या किसी भी टाइप का जो जिसमें आपका प्रॉब्लम हुआ उसको आप नोट डाउन भी करते चलेंगे और उसका प्रैक्टिस करते चलेंगे। कोई नया लॉजिक लगा हो उस लॉजिक पे जो है आपको प्रैक्टिस करते रहना है। तो ये सब चीज़ आपको करना है रीजनिंग के लिए। तो आपका देखिए आने वाले 120 डेज़ में अगर आप हर दिन दो सेट बनाते हैं, यानी कि 240 सेट्स आप आराम से बना सकते हैं। लेकिन आपको बनाना कितना है, सिर्फ और सिर्फ 180 सेट्स ही बनाना है। और ये विश्वास मानिए कि अगर आपने 180 सेट्स प्रीवियस ईयर का प्रैक्टिस कर लिया और उसका डिटेल एनालिसिस कर लिया तो आपको कोई भी नहीं रोक सकता है 50 मार्क्स लाने से। चाहे क्वेश्चन का लेवल कितना भी ऊपर क्यों नहीं हो जाए, हाईएस्ट मार्क्स तो आप ही का होगा। ये बात भी आप नोट कर लीजिए, ठीक है। 50 मिनट सेट्स पे देना है आपको और 40 मिनट्स एनालिसिस पे करना है। अपना जितना ज़्यादा दिमाग लगा सकते हैं उतना ज़्यादा दिमाग आपको लगाना है, क्योंकि रीजनिंग में अगर आपने 50 ले आया, ठीक है, तो आपका जो है स्कोर बहुत अच्छा हो जाएगा ओवरऑल। ओके, तो रीजनिंग के लिए बेस्ट यही रहेगा। बाकी कोई सी भी बुक्स को आपको फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है अगर आपको थोड़ा सा भी नॉलेज है तो। बाकी जो है प्रैक्टिस के लिए मैं अपने चैनल पे जो है कुछ कुछ करवाता रहूँगा, वहाँ से भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सभी चीज़ आपको रीजनिंग के लिए करना है, ठीक है। रीजनिंग का स्ट्रेटजी के लिए यही सब चीज़ आपको फॉलो करना है आने वाले 120 डेज़ में। मैंने इससे पहले जीके का भी स्ट्रेटजी आपके साथ शेयर किया है, ठीक है, इंग्लिश का शेयर किया है आपको, आज रीजनिंग का हो गया, अब आने वाले टाइम पे मैथ्स का भी शेयर आपके साथ करेंगे। ओके, तो उम्मीद है कि आप जो है आने वाले 120 डेज़ का बहुत ही अच्छे तरीके से इस्तेमाल करने वाले हैं और अपने प्रिपरेशन को बहुत ही अच्छे लेवल पे लेकर जाना है आपको। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.